हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं एक बार दोबारा से आपके अपने चैनल Vivek Rana स्टॉक्स पर दिल से। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल को दबाना ना भूलना ताकि आप हमारे सभी के सभी नोटिफिकेशन रिसीव कर पाओ सबसे पहले। और साथ में आप हमें इंस्टाग्राम, टेलीग्राम में फॉलो कर लो। जो भी penny stocks होते हैं मैं आपको वहाँ रिकमेंड और सजेस्ट कर देता हूँ ताकि आप उसको हो सके तो देख सको बस, ठीक है। बाय करना तो आपके ऊपर छोड़ता हूँ कि आपको बाय करना चाहिए नहीं करना चाहिए। अगर आप बाय करते भी कोई स्टॉक को जो खासकर penny stock होते हैं तो मेरा एक रूल होता है दो percent of your capital invest करके आप भूल सकते हो, ठीक है। तो आप बात करते हैं, आज का हमारा टॉपिक है जी दोस्तों, बहुत लोगों ने इसके ऊपर मेरे से रिव्यू चाहते हैं मेरा कि इस स्टॉक को क्या करना चाहिए हमें। तो दोस्तों देख सकते हैं स्टॉक का नाम आपके सामने है Zenith health care limited. जहाँ दोस्तों लगातार लोग उसके ऊपर क्वेश्चन पूछने में लगे हैं और स्टॉक आपका अस्सी पैसे से ऑलमोस्ट पंद्रह रुपये तक ट्रैवल किया था इसने, मतलब ऑलमोस्ट आप बोल सकते हो हज़ार परसेंट से ज़्यादा रिटर्न इसने दिखाया था। और स्टॉक अभी करंटली छः रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है और दोबारा से ऊपर जाने का प्रयास कर रहा है। और मेरा मानना दोस्तों, मैंने जैसा लिखा है डू नॉट बाय नाउ. दोस्तों आपका कुछ रीज़न बताऊंगा कि स्टॉक को आपको बाय क्यों नहीं करना है। थोड़ा स्टॉक के बारे में बताना चाहता हूँ। एक फार्मास्यूटिकल कंपनी है, एक debt free pharma penny stock है। जी हाँ दोस्तों, एक debt free pharma penny stock है। और क्या आपको स्टॉक को अभी बाय कर लेना चाहिए या नहीं करना चाहिए, इसके लिए भाई वीडियो को अंत तक देख के जाना। और साथ में कुछ अगर समझ आएगा तो लाइक दबाना ना भूलना और शेयर कर देना फेसबुक, ट्विटर, टेलीग्राम, व्हाट्सएप में। आज संडे था, आपको पता है जैसे, तो हमारी क्लास होनी थी वो हो चुकी है। और अगर आप चाहते हो उस क्लास का लिंक लेना तो डेफिनेटली वीडियो को शेयर कर देना फेसबुक में। और शेयर करने के बाद हमारा इंस्टाग्राम हैंडल है वी आर स्टॉक करके, वहाँ पर हमें आप हाई कर देना फिर, ठीक है। चलो दोस्तों आप देख सकते हो Zenith Healthcare लिमिटेड के बारे में थोड़ा बताया था फंडामेंटली कंपनी कैसे, एक बार हम उसके ऊपर चर्चा कर लेते हैं। जैसे आपको पता है बीएसई में लिस्टेड कंपनी है और जैसे आपको पता है पोस्ट कोविड, ठीक है, कोविड हो जाने के बाद जब आपका लॉकडाउन लग चुका था उसके बाद फार्मा में बहुत अच्छी रैली देखने को मिली। और दोस्तों फार्मा के बीच में जो आपके penny stock से बहुत सारे जो एक रुपये के नीचे ट्रेड कर रहे थे, दो रुपये के आसपास ट्रेड कर रहे थे, उनमें से बहुत सारे फार्मा स्टॉक बहुत अच्छी रैली दे के गए और बहुत सारे लोगों में उसमें पैसा बनाया भी है और पैसा गया गंवाया भी है। और दोबारा से आपको एक अपॉर्चुनिटी मिल रही है कि ये स्टॉक दोबारा से ऊपर जाने का प्रयास कर रहा है। तो दोस्तों क्या आपको स्टॉक को बाय करना चाहिए, ये क्वेश्चन लोगों का पूछा बार बार पूछते रहते हैं। तो देखते हैं कि भैया कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस कैसे है, उसके बेसिस में हम तय करेंगे कि स्टॉक में हमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों आप देख सकते हो स्टॉक का जो मार्केट कैप है पैंतीस करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है और बुक वैल्यू के हिसाब से काफ़ी ऊपर अभी ट्रेड कर रहा है। हाई लो आप चेक कर सकते हो, एटी नाइन पैसे का लो था, पंद्रह रुपये का हाई लगाया था, ठीक है। और कंपनी का जो आर ओ सी है काफ़ी बढ़िया है, एट नाइन परसेंट के आसपास है और आर ओ ई भी काफ़ी बढ़िया है। तो कंपनी का अभी तक तो काफ़ी अच्छा लग रहा है और एक रुपये की प्लेज होल्डिंग नहीं है अभी तो कंपनी मुझे काफ़ी पसंद आ रही है। अब आगे देखते हैं और दोस्तों आप देख सकते हो जैसे मैंने आपको बताया एक debt free pharma penny stock है ये। तो दोस्तों देख सकते हो कंपनी के पास थोड़ा सा बहुत कर्जा है जो अभी के अभी देके डेट फ्री बन सकती है। और दोस्तों आप देख सकते हो कंपनी आपको लगातार प्रॉफिट दे रही है लेकिन आपको डिविडेंड नहीं दे रही है। तो डिविडेंड वो यूज़ कर रही है लॉन्ग टर्म बोल सकते हो invest I mean long term growth में, ठीक है। और दोस्तों आप देख सकते हो प्रमोटर होल्डिंग थोड़ी सी लो है, 28% के आसपास है, ठीक है। मेरे हिसाब से अगर एक रुपये का penny stock है उसमें अगर आपका 28% के आसपास होल्डिंग थी प्रमोटर की तो बहुत बढ़िया होता है। तो दोस्तों एक बार zenith health care share के एक बार प्रॉफिट एंड लॉस देख लेते हैं। मैंने पूरा का पूरा चिट्ठा खोला हुआ इसका, ठीक है। हर साल के आपको प्रॉफिट स्क्रीन में देखने को मिल सकते हैं। दोस्तों अगर आप ध्यान दोगे कंपनी के जो आपका सेल्स है, लगातार कंपनी की सेल्स बढ़ रही है, बहुत अच्छा साइन है, ठीक है। मार्च 2020 के आसपास 11 करोड़ के आसपास की सेल्स है और करंट टीटीएम में जो सेल्स है 14 करोड़ के आसपास की निकल के आती है, जो बहुत बढ़िया है। अगर बात करता हूँ मैं सीधा नेट प्रॉफिट की, तो दोस्तों आप देख सकते हो कंपनी लगातार आपको प्रॉफिट दे रही है बुक्स में, 20 लाख, 10 लाख, माइनस सत्ताईस लाख, मतलब कंपनी is a profitable company. और दोस्तों आप देख सकते हो एफ आई ट्वेंटी के आसपास सत्तावन लाख के आसपास का कंपनी को प्रॉफिट हुआ था और उससे पहले 14 लाख के आसपास हुआ था। और अगर आप करंट टीटीएम देखते हो तो मात्र 87 लाख के आसपास का कंपनी का प्रॉफिट हुआ था। दोस्तों डेफिनेटली जो ये स्टॉक की जो आपको रैली देखने को मिली है ये तो प्रॉफिट की वजह से तो नहीं मिली है, ये तो आ, हम देख सकते हैं प्राइस के वो प्रॉफिट के हिसाब से। लेकिन अगर ये खबर मतलब जो स्टॉक में आप हो सकते हो रैली देखने को मिली है zenith health care में, वो सिर्फ एक मेरे ख्याल से मुझे लगता है ये न्यूज़ की वजह से होगी, ठीक है। और न्यूज़ थोड़ी सी एक पॉजिटिव न्यूज़ होगी स्टॉक के लिए, लेकिन आपको जैसे पता है जो कोई पंटर होता है, पंटर मतलब आपके जो ऑपरेटर होते हैं, चाहे एक बार ऑपरेटर के हाथ में कोई स्टॉक लग जाता है तो डेफिनेटली वो चाहे तो स्टॉक को सौ रुपये करके छोड़ सकते हैं। तो डेफिनेटली मुझे लगता है इसमें किसी बड़े ऑपरेटर का हाथ डाला है और उसने भर भर के स्टॉक को ऊपर पंप किया है और फिर डिब्बे डंप भी कर दिया है। तो डेफिनेटली भाई मेरे हिसाब से प्रॉफिट के हिसाब से जिस प्राइस में भी आपको मिल रहा है स्टॉक, मतलब पंद्रह रुपये तक गया था, वो ठीक नहीं था वैल्यू के हिसाब से, ठीक है। डेफिनेटली अगर अब देखते कि भैया हमें क्या करंट मार्केट में स्टॉक को बाय करना चाहिए, उसके लिए दोस्तों शेयर करूंगा स्टॉक का चार्ट व्यू। तो डेफिनेटली चार्ट व्यू को एक बार देख के चले जाना, जिससे आपको पता चल जाएगा कि आपको स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। चार्ट चार्ट शेयर करने से पहले एक बार हम देख लेते हैं कंपनी के और क्वार्टरली रिजल्ट्स, ठीक है। तो क्वार्टरली रिजल्ट्स भी आप देख सकते हो, कंपनी लगातार आपको प्रॉफिट दे रही है चौबीस लाख ग्यारह लाख के आसपास, मतलब company is a profitable company, ठीक है। तो ठीक है मतलब। और आगे अगर देखते हैं बैलेंस शीट, तो दोस्तों आप देखते हो बैलेंस शीट कंपनी के पास जो डेट है एक रुपये का लोन नहीं है, बहुत बढ़िया। कंपनी के पास जो रिजर्व है वो भी लगातार बढ़ रहा है, 1.6 करोड़ के आसपास का रिजर्व है, ठीक है। यहाँ तक बहुत बढ़िया कंपनी चल रही है। और कंपनी के पास अच्छा खासा कैश फ्लो मेंटेन है और कंपनी के पास जो आर ओ सी है वो भी अच्छा खासा है, ऑलमोस्ट 9% के आसपास, ठीक है। मतलब अभी तक तो कहानी अच्छी चल रही है स्टॉक की। लेकिन दोस्तों अगर आप ध्यान से देखोगे शेयर होल्डिंग पैटर्न मैंने खोल रखा है, यहाँ भी स्टॉक की जो कहानी है प्रमोटर की होल्डिंग ठीक है। लेकिन दोस्तों एक बात को ध्यान रखो, मैंने आपको एक बात बोली है, प्रमोटर होल्डिंग में ध्यान रखो, जब भी कोई स्टॉक अगर ऊपर जाने वाला होता है, गिरने वाला होता है, तो डेफिनेटली प्रमोटर होल्डिंग चेक किया करो, ठीक है। अगर देखो दोस्तों अगर उस स्टॉक में मालिकों ने कोई होल्डिंग नहीं बढ़ाई है और स्टॉक लगातार ऊपर जा रहा है तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ तो उसमें झोल चल रहा है, ठीक है। अगर दोस्तों खुद सोचो, अगर जो स्टॉक का प्राइस आपका पहले अस्सी रुपये अस्सी पैसे के आसपास आपको मिल रहा था, वो ऑलमोस्ट पंद्रह रुपये हो गया, पैसा ऑलमोस्ट पंद्रह सोलह गुना हो गया, ठीक है, हो गया। ये सब चीज़ें हमें रिटेल को पता है कि ये पंद्रह सोलह गुना हो गया। लेकिन दोस्तों सोचो, जो मालिक है, जो मालिक है कंपनी के, उनको जो अंदर काम करते हैं मालिक ऑनर्स, उनको तो ये पता है ना कंपनी के अंदर क्या चल रहा है, समझ पा रहे हो। तो वो क्या अपनी होल्डिंग आधे परसेंट या एक परसेंट के आसपास बढ़ा नहीं सकते थे? अगर उनको डेफिनेटली लगता है कि स्टॉक का जो प्राइस है वो पंद्रह रुपये सोलह रुपये जा सकता है फ्यूचर में, वो डेफिनेटली बढ़ाते। लेकिन दोस्तों अगर आप ध्यान दोगे लास्ट दो साल में उन्होंने एक परसेंट क्या point zero zero one percent की होल्डिंग में बढ़ाई है, ठीक है। तो ध्यान रखो, जो भी स्टॉक अगर ऊपर जाता है कभी, ठीक है, जो भी स्टॉक कभी ऊपर जाता है, ध्यान रखना कि उसमें डेफिनेटली प्रमोटर अपनी होल्डिंग बढ़ाते हैं। आपको याद होगा विकास मल्टीकॉर्प शेयर, विकास मल्टीकॉर्प शेयर को जाके चेक चेक करना, दो रुपये से ऑलमोस्ट स्टॉक आपका पंद्रह रुपये गया था, इक्कीस रुपये तक गया था। उसमें भी प्रमोटर की होल्डिंग एक रुपये की नहीं बढ़ी थी, ठीक है। और स्टॉक दोबारा से साढ़े छः सात रुपये के आसपास एक ऊपर जा रहा था, क्या लेके आपका सपोर्ट लेके ऊपर गया था दोबारा से। और दोस्तों आज के डेट में विकास मल्टीकॉर्प आपका तीन रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि भाई अगर आपको दोबारा किसी स्टॉक में एंट्री करनी है जो अपर सर्किट के बाद नीचे गिरा हो और फिर दोबारा अपर सर्किट में जा रहा हो, तो आपको बहुत सिंपल करना है, उसकी प्रमोटर होल्डिंग चेक किया करो। अगर मालिकों ने थोड़ी भी होल्डिंग बढ़ाई है नैनो सेकंड नैनो परसेंटेज की, तो आप बाय करके होल्ड कर सकते हो। अगर नहीं बढ़ाई तो डेफिनेटली आपसे आपको स्टॉक से एग्जिट ही करना चाहिए। तो भाई डेफिनेटली मुझे नहीं लगता कि आपको स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। अभी वो चार्ट के माध्यम से भी आपको प्रूफ दिखा देता हूँ कि हमें स्टॉक में इन्वेस्टमेंट क्यों नहीं करना चाहिए। अगर आप एकदम फ्रेश एंट्री करने की सोच रहे हो तब आपको इग्नोर करना है। अगर आपने पहले से बाय करके आप इसमें होल्ड कर रहे हो तो एक बार प्रॉफिट बुक कर लो। और हाँ, अगर आपने काफ़ी ऊपर बाय किया तो भाई डेफिनेटली एक बार तो आप यहाँ पर लॉस बुक कर लेना, ठीक है। आप देख सकते हो zenith health care का मैंने चार्ट खोला हुआ है। तो दोस्तों आपको देखने को मिला होगा क्लियर स्टॉक का प्राइस ऑलमोस्ट दो रुपये से ऑलमोस्ट आपका पंद्रह रुपये ट्रैवल किया। और रियलिटी में बताऊँ तो स्टॉक का जो बाय प्राइस था दो रुपये के आसपास काफ़ी अच्छा था, ठीक है। अगर आपको फ्यूचर में स्टॉक कभी दो रुपये ढाई रुपये के आसपास मिलता है तो डेफिनेटली आप स्टॉक में बेट लगा के भूल सकते हो। मुझे लगता है स्टॉक आपको आराम से तीन रुपये आराम से दिखा सकता है फ्यूचर में। क्यों दिखा सकता है मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ, ठीक है। दोस्तों आप देख सकते हो स्टॉक का चार्ट ऊपर गया, नीचे गया, ठीक है। जब भी स्टॉक ऊपर जाता है नीचे जाता है, आपको एक चीज़ देखनी है, उसको बोलते हैं वॉल्यूम, ठीक है। आपको यहाँ पर तो कुछ समझ नहीं आ रहा होगा यहाँ पर क्या चल रहा है, कि कितनी क्वांटिटी लोग घर लेके गए, ये किसी को भी यहाँ नहीं पता चल रहा। लेकिन दोस्तों हमें एक चीज़ पता चलती है, वो होती है वॉल्यूम, जो हमें दिखती है। दोस्तों आप देखते हो यहाँ पर हमें वॉल्यूम दिख रहा है, ठीक है। तो आपको सिर्फ वॉल्यूम के बेसिस में स्ट्रैटेजी बनानी है। मैं आपको अपनी स्ट्रैटेजी शेयर करता हूँ कि मैं कैसे चेक करता हूँ वॉल्यूम को देख के हमें कब एंट्री करना, कब स्टॉप लॉस लगाना है। दोस्तों देखिए जब स्टॉक नीचे गिरा तो एक बहुत बड़ा सा वॉल्यूम जनरेट हुआ इस दिन। दोस्तों देखिए ये जो जनरेट हुआ है ऑलमोस्ट ये बहुत बड़ा वॉल्यूम था, और ये जो वॉल्यूम था ऑलमोस्ट आप बोल सकते हो ऑलमोस्ट छः महीने छः महीने की कैंडलों से भी बड़ा वॉल्यूम था, छः महीनों की कैंडलों से भी बड़ा इंट्राडे में वॉल्यूम बना था, ठीक है। तो ये हमें सेम दर्शा रहा है कि भाई स्टॉक में बहुत बड़ा सेल यहाँ पर किया गया, ऑलमोस्ट 1.7 मिलियन का वॉल्यूम था, ये बहुत तगड़ा माल यहाँ बेचा गया है। डेफिनेटली जो जिस व्यक्ति जिसने यहाँ बेचा है माल को, वो स्टॉक को यहाँ जाने के बाद रजिस्ट्रेशन लेके नीचे गिरा देगा, डेफिनेटली गिराएगा, क्योंकि भैया उसने बहुत भर के माल बेचा है यहाँ पर। और दूसरी बात, अगर आप ध्यान दोगे दोबारा से तो ये ये वॉल्यूम दोबारा बना है यहाँ पर, देख सकते हो सेम वॉल्यूम बना और ये वॉल्यूम यहाँ का ही बना है और स्टॉक दोबारा ऊपर जा रहा है, ठीक है। अब मेरा मानना है ये स्टॉक दोबारा से यहीं रजिस्ट्रेशन लेके, यहाँ रजिस्ट्रेशन लेके और यहाँ रजिस्ट्रेशन लेके कभी भी नीचे गिर सकता है। तो सात रुपये तीस पैसे तक और सात रुपये के बीच में ये स्टॉक डेफिनेट दोबारा से एक लोअर सर्किट में दोबारा आ सकता है, ये मेरा मानना है, ठीक है। अगर आपको दोबारा स्टॉक पे बाय करना है, वैसे बाय की सलाह नहीं है, बाय आप तब करना जब आपको अच्छा एक एंट्री मिले, वो निकल के आता है तीन रुपये के आसपास, उससे पहले इन्वेस्टमेंट कर, करना इसमें मत करना, ठीक है। बाकी मुझे लगता है कि स्टॉक सात रुपये तीस पैसे के आसपास दोबारा रजिस्ट्रेशन लेके नीचे गिर सकता है, सात रुपये के आसपास भी रजिस्ट्रेशन लेके नीचे गिर सकता है। तो डेफिनेटली भैया जो व्यक्ति सोच रहे हैं कि स्टॉक को हम बाय करके होल्ड करें दोबारा से, तो मत करना। और आपका अगर पास ये पड़ा हुआ स्टॉक एक रुपये दो रुपये के आसपास आपने अगर बाय किया तो डेफिनेटली एक बार प्रॉफिट बुक कर लो। और अगर आपने लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक को बाय किया है, मतलब होता है बहुत सारे लोग ना लॉन्ग टर्म के लिए बाय करते हैं कि जैसे आपने मान लीजिए छोटा अमाउंट लगा के भूल गए, अगर आपने वैसे किया तो भैया फिर तो आप भूल जाओ फिर, है ना, तो आप भूल जाओ फिर, वो स्ट्रैटेजी वो अलग स्ट्रैटेजी होती है। लेकिन अगर आप करंट मार्केट प्राइस में स्टॉक को बाय करना चाहते हो तो भाई मेरे हिसाब से बाय मत करना, डेफिनेटली स्टॉक दोबारा नीचे आ सकता है। तो zenith health care में भाई मैंने अपना रिव्यू दे दिया है, आपको स्टॉक को बाय नहीं करना है, डेफिनेटली स्टॉक नीचे आ सकता है। तीन रुपये अगर आपको मिलता है तो वो बेस्ट एंट्री हो सकती है स्टॉक को बाय करने की, ठीक है। चलो बाय।